हेलो गाइस वेलकम टो विवर क्लास्स लेट्स कॉंटीनू पार्ट टू जिसमें हम आपको MBA का एक बहुत important subject है financial management उसका आपके पास chapter 1 discuss करने जा रहे हैं तो जो इस unit के अंदर आपके पास syllabus है उसको हम एके करके discuss करेंगे तो अभी फिलहाल हम इसके साथ first part discuss करेंगे जिसमें आपके पास financial management के functions है scope क्या है financial management का और objective क्या है फिर इसके next chapter में हम देखेंगे time value of money क्या होता है तो चली फटा-फट से देखते हैं कि financial management क्या होती है और उसकी क्या जरूरत होती है किसी भी organization में तो सबसे पहली बात अगर हम finance की बात करें तो finance क्या है finance can be defined as art and science of money management अब देखेंगे पैसा ऐसी चीज है जो organization में उतना जरूरी है जतना घर में जरूरी है अब जैसे घर में जो mother होती है वो पैसा provider है father और mother जो है घर में दिये गए पैसे को पूरे तरीके से manage करती है optimally यानि इस तरीके से manage करती है की पूरे महीने का जो खरचा है वो भी चल जाए और saving भी हो जाए अब इसे art क्यों कहा जाता है क्योंकि finance को manage करने का काम हर किसी के बस की बात नहीं है एक artist जैसे हर कोई नहीं बन सकता है इसे financial manager हर कोई नहीं बन सकता और इस Live science इसलिए कहा जाता है क्योंकि finance की management में बहुत जादा decision making लगती है बहुत technicalities लगती है जैसे कि science में लगती है तो finance can be defined as art and science of money management ये भी आपके पास highlight करने को आसकता है तो आपको art अलग से बताना पड़ेगा science अलग से बताना पड़ेगा इसके के लाबा हम ये जानते हैं जैसे हमारी body में blood का role है बिल्कुल उसी तरीके से जो finance होता है वो किसी भी enterprise के लिए life blood होती है किसी भी organization की success और जो failure है वो उस organization में कितने अच्छे तरीके से financial decisions लिए है financial manager ने उस पे depend करता है तीन financial decision हम लोग पढ़ेंगे पहला होगा investment decision दूसरा होगा हमारे पास financing decision तीसरा हमारे पास होगा dividend decision तो ये तीन decision mainly हम इसके अंदर discuss करेंगे और एक financial manager को यही तीन main important decisions लेने है जिससे किसी भी organization की success और failure decide होती है तो investment decision में हम क्या करते हैं ये देखते हैं कि पैसा कितना चाहिए और किस purpose के लिए चाहिए एक बार जब ये decide हो जाए कि पैसा कितना चाहिए किस purpose के लिए चाहिए उसके बाद हम second step पर जाते हैं कि पैसा कहां से लिया जाए यानि source कहां से होगा debt से ले या equity से ले चलो पैसा ले भी लिया और लगा भी दिया जिस purpose पे लगाना था अब हमें profit हो गया तो profit का कितना part बाटा जाए और कितना retain करा जाए इनको एक एक करके हम detailed में discuss करेंगे तो basically जो यह line यहां लिखी है कि किसी भी organization की success और failure इस बात पर depend करती है कि उस organization का जो financial manager है उसने कितनी quality financial decision लिया है यानि जितने अच्छे यह तीन decisions होंगे उस organization की success उसी पर depend कर रही है यानि अगर कोई organization grow कर रही है इसका मतलब यह है कि उस organization का जो financial manager है उसकी financing decision जो power है वो बहुत अच्छी है पहले ऐसा नहीं होता था कि financial manager अलग होता था लेकिन आज के scenario में जो उसका role है वो बहुत जादा बढ़ गया है पहले से उसका role बहुत expanded हो गया है इसलिए financial management को एक separate function बना दिया गया है यानि अब अगर आप इसी organization में देखेंगे तो marketing manager अलग होता है production manager अलग होता है sales manager अलग होता है और finance manager अलग होता है पहले यह सारी activity more or less एक ही person कर लेता था चलिए अब हमारे पास आता है यह तो क्या finance financial management की definition क्या है तो financial management is a managerial activity comprising procurement of fund employment of firm resources in the most effective and efficient way to maximize the value of the firm यानि एक financial manager को वो सारी activity करनी पड़ती है वो सारे functions करने पड़ती है जिससे वो organization के लिए fund लेकर आ सके प्रोक्यूर कर सके उनको सही जगा पर इस तरीके से लगाए कि organization का जो पैसा है वो effectively यानि सही जगा इस्तमाल हो और minimum cost पर वो पैसा लेकर आए अगर वो minimum cost पर पैसा लेकर आएगा और सही जगा लगाएगा तो automatic बात है company को profit होगा अगर company को profit होगा तो company अच्छे dividends बातेगी तो automatically market price जो है share का वो बढ़ जाएगा और अगर market price share का बढ़ जाएगा तो यही purpose है एक organization में financial manager को लाने का कि shareholder का जो wealth है वो maximize करो यानि अगर shareholder ने 10 रुपे invest करे है share price में तो अब उसका जो share है market में अगर 100 रुपे का हो गया 90 रुपे उसकी creation हो गई इसी को होते है wealth maximization तो यह तब ही होगा जब profits होंगे और profit तब ही होगा जब आपने खुद अच्छे 3 decision लियोंगे यानि investment decision बढ़िया लिया उसके बाद आपने financing decision अच्छा लिया dividend decision अच्छा लिया उसके बाद ही आपके पास यह जो wealth maximization का जो purpose है वो accomplish हो सकता है financial manager का जिसके लिए financial manager को लाया जाता है तो अब आपके पास दो तरीके की assets होती है उनको भी समझ लेते हैं एक होती है real assets जिनके बारे में हम accounts में normally समझते हैं tangible assets हो गई plant, machinery, factory, furniture यह हमारी tangible assets होती है फिर intangible assets होती है patent हो गए, copyrights हो गए ठीक है या कोई भी knowledge हो गई आपके पास किसी भी तरीके के rights आपको मिलती है ठीक है तो यह आपके पास जैसे mining rights बगरा हो गए तो यह intangible assets होती है पर हम इस chapter में जो बढ़ने जा रहे हैं वो है financial assets financial assets क्या होती है securities को financial assets बोला जाता है और security में shares भी आता है और debenture और bonds भी आते है कई बचों को bonds और debenture में फरक नहीं बता होता है तो debenture के आगे ऐसे लिखा होता है 10% interest या 12% interest पर bonds जनरली क्या होते है 0% debenture मतलब 0% debenture को bond बोलते है तो कई बार ये सवाल उठता है कि यार ये तो loan देने वाले लोग हैं तो loan देने वाले लोग फ्री में क्यूं देने हैं तो फ्री में नहीं देते अगर ये आपको starting में एक लाख रुपे का loan देने के लिए बात करेंगे तो पहले ही आपके 10,000 रुपे काट कर आपको 90,000 देंगे यानि पहले ही दिन यह आपसे interest काट लेते हैं अलग से interest charge नहीं करते ही अब हमारे पास shares और debenture के बारे में बता रहा है तो shares को हम ownership right देते हैं तो share दो type के हैं equity share और preference share generally जो risk taker लोग होते हैं उनके पास voting right होता है decision making power होती है वो असली honor होती है company के उनके पास जितना भी profit last में बचता है वो सारा का सारा equity का होता है preference shares को कैसे आप define कर सकते हो preference shares जो है उनको equity के ओपर preference दी जाती है यानि जब company को profit हुआ for example यह है profit before interest and tax इसमें सबसे पहले हम debenture holder को interest देंगे फिर आएगा हमारा profit before tax फिर हम government को tax देंगे अब यह बचा profit after tax तो पहले इसमें preference को dividend दिया जाएगा फिर जो बचा कुचा है वो equity का dividend है तो इसे बोलते है residual income बच हुई income तो यह कोई बूरी बात नहीं है कि इनको बचा कुचा मिलता है इनका बचा कुचा कई बार इतना जादा होता है कि इनको तीन साल तक का benefit हो सकता है तो preference dividend वालों को fixed rate of dividend दिया जाता है जबकि equity का dividend flexible होता है लेकिन यह दोनो company के honored fund की category में decide होते है तो एक financial manager को यही देखना होता है कि honored fund से कितना पैसा ले और borrowed fund से कितना पैसा ले तो borrowed fund में क्या आता है loan हो गए, bond हो गए और debentures हो गए ठीक है न, इन्हें interest tax shield इसलिए बोला जाता है कि अगर कोई भी company इनसे पैसा लेती है तो company की tax की बचत होती है क्यों? अब देखें यही वाला table देखिए अगर मेरा 5 लाख रुपे का profit था और उसमें से 2 लाख रुपे का अगर मेरा interest चला जाता है तो अब मुझे 3 लाख पर tax देना है और अगर यह interest नहीं जाता तो मुझे 5 लाख पर tax देना पड़ता याने मेरे tax की बचत होती है और जो tax की बचत होती है वो जेब में चली जाती है equity shareholders के उसे हम बोलते है trading on equity याने कई बार debenture से पैसा लेकर या लोन से पैसा लेकर benefit हो जाता है tax का और वो जो tax का benefit होता है वो चला जाता है equity की जेब में उसे हम बोलते हैं trading on equity का concept यानि, while issuing debenture, tax benefit goes to equities hands that is known as trading on equity. अब हमारे पास एक important question आता है, evaluation of the financial management as a discipline. यानि, financial manager को एक proper way में कैसे लिया गया? यानि, कभ एक financial manager को जरूरत महसूस करेगी कि financial management एक अग से function होना चाहिए? यह approaches क्या है financial management की? या फिर अब कह सकते हो nature और scope क्या है financial management की? तो इसे तीन phases में derive करा गया है, up to 1940s, 1940 to 1950 and after 1950. तो यह तीन phase है, पहला phase है 1940 तक का phase, बहुत easy phase है, traditional phase इसको बोलते थे. इस phase में financial manager का काम सर्फ इतना होता था कि भाई, long term के लिए पैसा चाहिए वोला दू. यानि अगर company को formation करनी है, expansion करना है, सिर्फ long term purpose के लिए. तो long term purpose के लिए जब company को पैसे की जुरूरत पढ़ती थी, तो वो approach करते थे financial manager को कि तुम काम कर दो. तो एक तरीके से financial manager regularly organization में रखा जाए, ये भी ज़रूरी नहीं है. वो episodic होता था, episodic मतलब ज़िए episode आता है, of fund, इसका काम सिर्फ क्या था, procure करो fund. और वो भी जब company को long term पैसे की ज़रूरत है, short term के लिए इसको बिल्कुल नहीं बुलाया जाता था. तो limitation क्या थी traditional approach की, कि भाई, वो सिर्फ पैसा लाके दे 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 दा था, बाकी काम उससे नहीं करवाया जाता था. तो उसका emphasis क्या था traditional approach का, कि भाई, फंड लादो बस, episode की nature इसलो था था, क्योंकि कभी कबार उसको बलाया जाता था, short term finance के लिए उससे बात ही नहीं करी जाती थी, सिर्फ long term finances पे जादा जोड दिया जाता था, जबकि short term financing भी organization के लिए उतनी ही ज़रूरी है, जितनी long term ज़रूरी है, और बाकी जो issues होते थे financial management के, वो पूछे ही नहीं जाते थे, मतलब traditional approach का सिर्फ एक ही काम था, financial manager को बलाओ, जब company को expansion, या फिर formation, या नए product launch करने के लिए पैसा चीए, सिर्फ तब बुलाओ, अधर्वाइस उसको बिलाने के कोई ज़रूरत नहीं है, long term, यानि share debenture जब issue करने है, तभी financial manager की ज़रूरत है, अधर्वाइस financial manager का कोई role नहीं है, फिर second phase आया, यानि changes आने लगे, transitional phase इसको कहा गया, 1940 से 1950 का ये phase है, इसमें जो financial manager का रोल है, वो बढ़ गया, अब problems आने लगी, daily life में management, organization के अंदर, कि यार सिरफ long term finance के अलावा, और day to day problems बहुत हो रही है, finance को लेकर, cash कम पढ़ जाता है, creditor को payment time से नहीं जाती है, यार ये सब deal करने के लिए, भी organization में कोई ना कोई होना चाहिए, क्योंकि अगर creditor को time से payment नहीं करोगे, तो supplier आपको mall supply नहीं करेगा, salary time से नहीं दोगे, तो worker काम नहीं करेंगे, तो ये सारे जो issues होते हैं, salary time से देना, creditor को time से payment करना, bank का interest चुकाना, ये सब day to day problems है finance की, याने short term, याने working capital decision, तो इनके बारे में traditional approach में, financial manager को रखा ही नहीं जाता था, जब धीरे धीरे, day to day problems आने लगी finance की, तब समझ में आने लगा, कि traditional approach में बतलाब करने की ज़रूरत है, तो financial manager की responsibility और बढ़ा दी, और उसको कहा, कि आपने along with procurement of fund, याने अब आपने दो काम करने हैं, procure तो करना ही है fund, fund तो लाना ही organization के लिए, साथ की साथ आपने organization में cost control करना है, कि organization का खर्चा जो है, वो ज़्यादा ना आए, और तीसरी approach जो अब चल रही है, modern fees, जिसमें एक financial manager सभी कुछ करता है, आज उसका काम procurement of fund भी है, याने पैसा लाना भी है, पहले तो वो इस बात का जवाब दूढ़ेगा, कि कितना पैसा लाना है, how much fund, ठीक है, और किस purpose के जाईजिए यह वो भी देखेगा, यह देखने के बाद वो procure करेगा fund को, फिर procure करने के बाद सही जगा लगाएगा, सही जगा utilize करने के बाद जब profit होगा, तो उस profit का कितना portion बाटा जाए और कितना retain करा जाए, वो भी decide करेगा, तो आज के time में जो modern phase है, जो 1950 के बाद start हुआ, उसमें आपके पास एक financial manager, तीन major decisions लेता है, एक financial manager की importance क्या है, तो भाई, वो बहुत सारे काम करता है, तो ये सारे functions है, भाई के, forecast करता है, कितना पैसा चाहिए, how much fund is required, ठीक है न, planning मतलब, कितना पैसा चाहिए, कहां से लाया जाए, उसको लेकर proper financial planning करता है, और planning के बिना, तो भाई, आपका आगे का सारा काम फेली हो जाएगा, किसी भी management की नीव होती है, first activity होती है, first function होता है, planning करना, तो जो पैसा पहलिक बाद तो चाहिए कितना, और फिर उसको कहां से arrange करा जाए, उसकी planning करना, फिर जब पैसा arrange हो जाएगा, तो उसको सही जगा पे distribute करना, allocate करना, यारि उसे कहां use किया जाना चाहिए, वो भी financial manager decide करता है, इसके अलावा organization में कितना cash पढ़ा होना चाहिए, bank में कितना cash पढ़ा होना चाहिए, management of cash का का काम भी करता है, इसके अलावा जितनी भी financial transaction है, उनको record करता है organization के लिए, बाकी सबी department के साथ coordinate करता है, ते कि कोई भी department ऐसा नहीं, जिसको पैसे की ज़ुरत नहीं है, production department को पैसे की ज़ुरत है, marketing department को पैसे की ज़ुरत है, तो ये सारे के सारे department इसके पास तो जरूर आ थे, तो इन सब के साथ लगातार communication करते रहना और इन सभी organs में जैसे हमारी body में blood हर organ में जाना चाहिए बिल्कुर उस तरीके से जो fund का flow है organization में सही तरीके से चलता रहे वो आपके पास financial manager assure करता है इसके अलाबा financial control करता है कि अगर कही पर पैसे की खर्ची जादा हो रही है तो उसे कहां से control करा जाए किसी भी department में अगर पैसे का control नहीं हो रहा है तो उस पर control करना इसके अलाबा capital market और financial institution के साथ contact करना मतलब जो SEBI बगारा है आपके पास जब आप shares बगारा issue करते हो तो SEBI से permission लेनी पड़ती है और stock market में आपको share issue करने पड़ते है तो यह जो stock market में क्या च करता है planning करता है funds को सही जगा पे लगाता है organization में management करता है cash की record करता है सारी organization की details को सभी departments को fund का flow बनाता है financial control करता है अगर पैसे ज़्यादा कहीं खर्च हो रहे है तो हमां control करने के कोशिश करता है और stock market और financial institution के साथ लगातार contact में रहता है अब आता है जो तीन decision एक financial manager को ल एक-एक करके decisions को detail में पढ़ते हैं तो financial decisions के अगर हम बात करें तो पहला जो decision होता है उसे हम क्या बुलाते है investment decision तो investment decision में एक financial manager को ये decide करना होता है कि fund किस purpose के लिए चाहिए short term के लिए चाहिए या long term के लिए चाहिए short term का मतलब है कि कच्छा माल खरीदने के लिए चाहिए raw material खरीदने के लिए चाहिए या salary pay करनी है या creditor को payment करनी है इस बात के लिए पैसा चाहिए तो वो था short term financing decision और उसे हम liquidity decisions भी बोलते हैं और working capital decisions भी बोलते हैं और अगर एक financial manager को पैसा decide करना है नई machine खरीदने के लिए modernization करने के लिए नई branch खोलने के लिए नया product launch करने के लिए diversify होना चाहता है अगर इन सब activity के लिए पैसा चाहिए तो उसे बोलते हैं long term financial decisions और इने हम investment decision भी बोलते हैं financing decision भी बोलते हैं तो ये आपके पास long term financial decision हो गया तो पहला decision जिसमें एक financial manager ये decide करता है कि किस purpose के लिए पैसा चाहिए और कितने समय के लिए पैसा चाहिए और कितना पैसा चाहिए उसे हम बोलते हैं investment decision उसके बाद अगर हम बात करें ये तीनो decisions हम आपको एक एकर के explain करते हैं देखिए सबसे पहले आपके पास है तो ये तीन main decision है जो एक आपके पास financial manager को लेने होते हैं तो ये तीन decisions क्या है सबसे पहला है हमारे पास investment decision उसके बाद है financing decision उसके बाद है dividend decision तो investment decision में हमने आपको बताया कि वो ये decide करेगा कि long term के लिए पैसा चीए और short term के लिए अगर long term के लिए चीए तो capital budgeting decision short term के लिए पैसा चीए तो working capital decision एक बार ये decide हो गया कि पैसा किस purpose के लिए चाहिए फिर source of finance कहां से पैसा लिया जाए तो मेरे पास दो जरीयों होते हैं borrowed fund या तो हम debt से loan से ले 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 या फिर honored fund equity या preference से ले ले ठीक है न उसके बाद अगर हमें profit हो गया अब उस profit का कितना हिस्सा retain करा जाए और कितना हिस्सा preference share sorry equity shareholders को payout कर दिया जाए तो उस decision को हम बोलते हैं dividend decision अगर ये तीनो decision optimally लिए जाए तो financial manager organization की success का सबसे बड़ा role play करता तो एके करके देखते हैं सबसे पहले है investment decision तो हर firm के पास resource की scarcity है ऐसा तो है नी ना पैसा पैसा तो हर किसी को कमी लगता है तो organization के पास जो fund की scarcity है उसका allocation सही जगा होना बहुत जादा जरूरी है तो इसी लिए एक investment decision लेते वक्त financial manager को बहुत important role play करना पड़ता है तो दो तर तो capital budgeting decision के बारे में हमने आपको बता दिया कि अगर organization के लिए नई branch खोलनी है ने product launch करना है fixed assets खरीदनी है उन decision को हम capital budgeting decision बोलती है इसके features क्या होती है एक तो इसमें खूब पैसा लगा होता है risk बहुत जादा है क्योब पैसा लगा होता है और अगर गलट decision ले लिया तो यह decision reversible भी नहीं है और आपकी organization को long term impact करेगी जैसे अगर आपने घर गलत खरीद लिया तो यह decision आपके लिए बहुत जादा risky होने वाला है क्योंकि आपका खाफी पैसा इसमें लगा होगा घर खरीदने के बाद उसको बेचना इतना असान नहीं होता आपकी long term impact कर जागा क्योंकि period method निकालेगी बहुत सारे methods को analyze करने के बाद ही organization में financial manager यह decide करता है कि मुझे इस project में invest करना चाहिए तो आपके पास capital budgeting के features से ही हमें पता चलिगा कि यह कितने important है तो capital budgeting decisions are crucial for the survival of the firm अगर आप गलट decisions लोगे तो आपके profit पे बहुत जादा फरक पड़ेगा क्योंकि अगर आपने fixed asset गलत लेनी तो काफी गढ़बड हो जाएगी दूसरा decision जो investment decision के अंदर आता है वो है working capital decision जिसे हम liquidity decision भी कहते है इसमें हमें क्या decision लेना है कितना cash पढ़ा होना चाहिए कितना stock पढ़ा होना चाहिए raw material खरीदने के लिए कितना पैसा चाहिए salary देने के लिए कितना पैसा चाहिए इसकी भी अपनी importance है हम यह नहीं कह सकते कि इसकी importance नहीं है जैसे हमने traditional phase में पढ़ा कि पहले सिरफ long term के लिए financial manager को रखा जाता था लेकिन आज के time में ये बात बहुत जरूरी हो गई है कि stock भी जादा नहीं पढ़ा होना चाहिए organization में जितना जरूरी है उतना पढ़ा होना चाहिए bank में भी cash होना चाहिए creditor के time पे payment होनी चाहिए तो ये सारी चीज़े day to day payment को denote करती है liquidated decisions को तो आज के time में financial manager का role working capital decisions को लेना भी हो गया है सही तरीके से उसको decisions लेने है properly लेने है उसके duty है balanced होना चाहिए working capital ना working capital ज़्याद होना चाहिए ना बुरा जैसे organization में अगर stock बहुत ज़्यादा है तो ये bad sign है क्योंकि stock ज़्यादा होने का मतलब है कि company का पैसा ज़्यादा block हो रखा है और company का माल big नहीं रहा company के पास अगर फाल्तू का cash पढ़ा हुआ है इसका मतलब अपनी बेकार में loan लेकर उस पे interest भर रहे और organization में cash पढ़ा हुआ है तो working capital decision की भी अपनी importance है जो एक financial manager को ध्यान में रखनी चाहिए तो पहला decision हमारा हो गया investment decision जुसमें हमने पढ़ा कि capital budgeting decision और working capital decision याने short term और long term जब हमने एक बार ये decide कर लिया कि हमको पैसा जो है एक machine खरीदी में लगाना है माल लेते हैं कि 30 करोण की एक machine खरीदी में इसका मतलब जो financial manager है उसे capital budgeting decision लेना है अब उसको ये 30 करोण रुपे कहां से range करने है तो from where the amount is raised by the financial manager या source of fund क्या होगी at the minimum cost उस decision को हम बोलते है financing decision या capital structure decision एक ही बात है इसमें एक financial manager ये decide करता है कि जो मुझे 30 करोण रुपे लेने है कि सिरफ debt से लूँ सिरफ equity से लूँ या debt और equity का एक अच्छा mixture करूँ ताकि मेरी minimum cost पढ़े तो कैसे वो procure करें इस पैसे को कैसे वो 30 करोण रुपे अरेंज करेगा कहां से वो source जो है decide करता है जहां पर उस decision को हम बोलते है financing decision या फिर capital structure decision और उसकी पूरी कोशिश रहती है कि जो cost होनी चाहिए वो कम से कम होनी चाहिए अब मान लेते हैं कि उसने 30 करोण रुपे अरेंज कर भी लिए debt और equity का एक mix लेकर debt से उसने 20 करोण लिया और equity से उसने 10 करोण लिया 30 करोण रुपे उसके पास आ गया अब उस 30 करोण रुपे से उसने machine भी खरीदी और company को उच्छे profits हो गए अब ये table है आपके पास ये profit में से सबसे पहले आप interest चुकाते हो लोनर्स को उसके बाद आपके बस बचता है profit before tax उसमें से आप tax pay करोगे फिर आपके बस बचे का pat उसमें से आप preference को dividend होगे उसके बाद आपके बचे का equity dividend अब चोई equity का पैसा बचता है ना उसको लेकर दो decision आपने लेनी है how much of the profit is distributed as a dividend to shareholder और how much is retained तो एक ratio decide होती है एक example के तौर पे annual general meeting में shareholder को बुलाया गया board of directors के द्वारा और इनके बीच में proposal को accept करने की बाद इतुए board of director कहते हैं जी 70% जो है वो हम बाट देंगे 30% हम retain कर लेते हैं तो जितना आपने और ये agree हो गए shareholder जो है agree हो गए यहाँ पर retention ratio कितनी है profit का retention ratio है 30% और dividend payout ratio कितना है 70% तो एक example के तौर पे company को 3 लाक रुपे का profit हुआ था तो उसका 30% जो है वो retain कर लेगी organization और 70% क्या कर देगी बाट देगी तो इस में dividend decision में क्या decision लिया जाता है कि जो after tax profit है उसका कितना portion distribute करा जाए और कितना portion जो है वो retain करा जाए ठीक है न तो यहाँ पर दो term हमने आपके साथ डिस्कस कर लेए retention ratio और dividend payout ratio बस उसको ये कोशिश करनी है कि इनके बीच में balance होना चाहिए ऐसा नहीं होना चाहिए कि सारा ही बाट दूँ या सारा ही retain करनू तो बहुत सारे factors होते हैं जिनको ध्यान में रखते हुई organization ये decide करते है कि retain करना चाहिए या बाटना चाहिए चलिए अब financial manager का रोल क्या है बार बार हम वही बाते देख रहे हैं उसको fundraise करने हैं सही जगा उसको allocate करना है profit की planning करने है मतलब वही dividend decision कितना बाटा आ जाए कितना retain करा जाए और capital market में क्या चल रहा है यानि जो stock markets हैं उसके कैसे reactions हैं उनके बारे में study करना है financial manager का रोल है इन जनरल इस पूरे chapter में घूम फिरा के वही तीन decision आ जाते हैं investment decision, financing decision और dividend decision जिसका main काम financial manager को करना है अब आ जाता है कि एक financial manager का goal क्या होता है या objective क्या होता है तो अगर हम बात करें तो goal तो बहुत सारे है financial manager के उसको maximization of sale करनी है याने organization की sale भी बढ़ानी है profit भी बढ़ाना है, share price भी बढ़ाने है return on equity भी बढ़ाना है value of the firm भी बढ़ाना है यह सब चीज़ें उसके सामने रखी जाते हैं बट दो main approach हैं जो उसके सामने ultimately होती है पहली है profit maximization और दूसरी है wealth maximization इस पर भी बहुत important question आता है कि दोनों में difference क्या है और दोनों में से broader sense में कौन सा है तो दो concept है हमारे पास profit maximization और maximizing earning per share जिसे हम wealth maximization भी बोलते हैं इनको ध्यान से पढ़ते हैं यही last topic है इसमें comparatively अब हमारे पास है profit maximization तो किसी भी organization की economic activity आपको पता है economic activity का मतलब होता है कि आपने कोई भी काम करना और उसके लिए पैसा earn करना चाहते है तो organization का जो ultimate objective होता है वो definitely profit earn करना होता है और profit earned by firm जितना profit firm earn करती है उससे उसकी economic efficiency declare होती है जितना company अच्छा profit earn करी है उतना अच्छा तो profit maximization का तो यही मतलब है कि जादा से जादा profit earn करो तो सारी activity जो organization में profit को बढ़ावा देती है वो obviously करी जाएंगी और जिससे company का profit कम होता है वो avoid करेगी firm तो profit maximization तो हमें बहुत पहले से ही पता है कि profit maximization का मतलब होता है या और organization में कम से कम खर्चा करो ambiguous मतलब जो यह profit होता है जैसे net profit होता है यह gross profit होता है यह सही नहीं होता तो आप कैसे कह सकते हो कि आपका profit बढ़ गया क्योंकि इसमें कई चीज़े assume करी जाती है जैसे depreciation आपने assumption basis पे लगाया होता है provision for जो doubtful debt है वो आपने assume basis पे लगाया होता है time value of money क्या है वो next chapter में समझाया जाएगा कि आज जो मैं 1 रुपे से buy कर सकती हूँ आज से 4 साल बाद obviously नहीं बाई कर सकती हूँ उसके लिए मुझे 1 रुपे 50 वैसे चाही होगी तो 1 रुपे की worth जो है वो decrease होगी तो time value of money इसे कहते है तो time value of money को consider नहीं करा जाता profit maximization में दूसरी बात आपने risk की तो बाती नहीं करी profit में कि रिस्क कितना लिया है बस profit profit पर बात कर रहे हूँ तीसरा जब कोई organization चौथा profit पर काम करती है तो वो समाज के benefit को कही ना कही exploit करती है यानि customer को exploit करती है ताकि उसका ज़्यादा profit हो सके तो ये कहा गया कि यार profit maximization उतना अच्छा objective नहीं है अच्छी approach नहीं है तुम ना wealth maximization की तरफ जाओ वो ज़्यादा बढ़िया है अब बहुत बार पेपर में question आता है wealth maximization concept को समझाईए तो इसके दो पहलू है दोनों को ध्याद सा समझना है wealth maximization का मतलब होता है market price of share increase करना और दूसरी तरफ है NPV maximum करना तो दोनों चीज़ें आप समझाते हैं पहला है market price increase करना अगर company ने सही जगा से यानि financial manager ने सही जगा से procure कर लिया fund minimum cost पर और उसे सही जगा effectively invest कर लिया तो company को definitely अच्छे profits होंगे अगर company को अच्छे profits होंगे तो company dividends अच्छे बातेगी अगर company dividend अच्छे बातेगी तो market में उसकी demand जो share की होगी वो बढ़ जाएगी और अगर demand of share बढ़ जाएगी तो automatically market price of shares जो है न वो increase हो जाएगा और अगर market price of share increase हो जाएगा इसे ही बोलते हैं कि आपने जो share holder है उसकी wealth बढ़ा दी यानि उसने 10 रुपे लगाया थे आज वो market में उस share को बेच रहा है तो 100 रुपे का बिकरा है 200 रुपे का बिकरा है बहुत सारे कंपनी के share देखो जिसमें 10 रुपे की चीज़ थी लेकिन आज वो कितनी value हो चुकी है उसे बोलते हैं wealth maximization दूसरा एक और wealth maximization का concept है ये एक perspective है और ये दूसरा perspective दूसरा perspective है net present value को maximum करो net present value क्या होती है सबसे पहले जितने भी तुमार को future में inflows होने वाले है मतला पैसे मिलने वाले है उसकी value आज के हिसाब से लगाओ जैसे के example के तौर पे आज मैंने 1,000,000 रुपे बैंक में जमा कराए बैंक मुझे पांच में साल से 20,000,000 रुपे देना शुरू करतेगा तो यह जो मैंने 1,000,000 रुपे जमा करा यह तो आज की value है present value है लेकिन जो 20,000,000 रुपे की वर्त को आज के हिसाब से लगाओ उसे बोलते है present value of cash inflows उसमें से जब हम present values of cash outflow minus करते हैं तो आता है net present value जिस पर numerical सीखेंगी अगर यह positive हो जितना ज़्यादा उतना अच्छा अगर यह positive है चार project है अगर यह positive है चारू का तो जिसका NPV ज़्यादा होगा उसको हम importance देगे और जिसका NPV कम होगा उसे हम कम importance देगे क्योंकि NPV maximum का मतलब होगा wealth maximize उसी से फायदा होगा company को और अगर NPV negative है उस project को तो हमें reject ही कर देना चाहिए तो हमारे पास दो perspective हो गए wealth maximization के एक हो गया increasing the market price of the share और दूसरा हो गया NPV जितनी ज़्यादा से ज़्यादा हो NPV positive होगी तो project को आपने accept करना है negative होगी तो definitely accept नहीं करना और अगर 3-4 project है चारों की positive है तो जिसकी ज़्यादा है उसको हम ले लेती है इसे बोलते है wealth maximization अब NPV का formula जो हमने आपको अरड़ी बता दिया present value of all future cash inflows उनकी जो भी future में आपको पैसे मिलने वाले है उसकी आज ही value निका लो और present value of all future cash outflow उससे आपके पास NPV निकल कर आजाती है अब आपके पास है कि wealth maximization जादा अच्छा criteria है profit maximization तो yes क्यों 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 क्योंकि wealth maximization जो है वो time value of money को consider करता है वो सिर्फ profit पे focus नहीं करता वो देखता है पैसे कितने आ रहे हैं organization में profit में देखो अगर आपने credit sale करी तो वो भी आपने profit उसका भी profit ले लिया लेकिन अभी उसके पैसे आया है थोड़ा नहीं लेकिन जो wealth maximization है वो इस पर आपर focus करेंगा कितना cash आपके पास आया है इसके अलावा वो shareholder की earning पे बहुत importance देता है और shareholder को बहुत preference देता है तो wealth maximization जादा बढ़िया concept है यह है wealth maximization और यह है आपका profit maximization तो profit maximization थोड़ा सा आप कह सकते है कम जो है broader concept है wealth maximization जादा broad concept है क्योंकि wealth maximization में time value of money भी आ जाता है risk को भी consider करता है और shareholder की preference को भी consider करता है तो इसलिए अगर हमसे पूछा चाहे कि wealth maximization जादा बढ़िया criteria है तो definitely yes profit maximization से अब देखिए जो wealth maximization वाली approach है वो shareholder के purpose यह से है तो उसका जो focus है वो पूरा का पूरा जो है वो सिरफ shareholder पर है यार shareholder के पैसे बढ़ाओ shareholder के पैसे बढ़ाओ लेकिन एक जो manager financial manager company में आता है उसे सिरफ shareholder का ध्यान नहीं रखना होता बाकी सभी stakeholders का भी ध्यान रखना होता है जैसे creditors हो गए खुद management हो गए employee हो गए government हो गए इन सब का भी ध्यान रखना है तो उसको बहुत importantly decision लेने होते हैं ताकि वो अपने सभी stakeholders को खुश कर सके ठीक है तो कहते है there is a difference in the perception of management and shareholder तो shareholder कहेगा कि यार मुझे ज़्यादा पैसा कमा कर दू और manager का perception हो सकता है different हो क्योंकि management जो है वो ये सोचती है board of director ये सोचता है कि यार मुझे तो पूरी organization को benefit दीना है लेकिन shareholder कहता है नहीं तू सिरफ मुझे benefit दीना है तो यहां पर risk ले लिया तो भी problem रहेगी ठीक है ना और बहुत कम risk लिया तो return अच्छा नहीं मिलेगा तो risk return trade off का मतलब है कि दोनों में अच्छा खासा balance होना चाहिए तो generally जो return और risk के बीच में relationship है वो यह है कि जो return हमें मिलता है वो दो तरीके के risk पर मिलता है कुछ होते है risk free rate और एक होते है risk premium जैसे के example के तौर पे मुझे पैसा invest करना है ठीक है ना तो मैं bank में post office में पैसा जमा कराऊंगी चलो post office आज के लिए टाइम में बैंक में तो कोई benefit नहीं है तो post office मुझे सिरफ 4% interest दे रहा है तो यह risk free interest है क्यों क्योंकि मुझे यहाँ पर कोई risk नहीं है और return तो मुझे मिल ही रहा है तो जो 4% हुआ यह risk free rate हुआ अब मैंने का करा इसमें मैंने 5000 जमा करा है लेकिन बाकी के जो 25,000 उपे थे मैंने market में loan दे दिया 12% interest rate पर अब जितना जादा मैं risk की जगा पे पैसा लगाऊंगी उत्ता जादा मुझे return में लेगा अगर मालो मैंने bank में जमा करा है तो bank मुझे 8% interest देगा अगर मैंने किसी को personal loan दे दिया तो वो मुझे 12% देगा तो जो उपर से बाप पैसा invest कर रहे हूँ risk ले रहे हूँ उसका जो आपको return मिल रहा है 12% वो है आपका risk preview तो कुल मिलाकर जो हमारा return हो गया 16% जिसमें दो तरीके के risk है risk free rate जो मैंने आपको बताया post office में पैसा जमा करा दिया और 12% आपका risk preview तो इसी तरीके से organization को financial manager manager को एक कोशिश करनी चाहिए कि उसका return और risk है उसमें balance होना चाहिए तो इसे एक diagram से भी समझाया गया risk return trade-off को कई बार exam में आ जाता है तो यहाँ पर इस diagram में क्या है x एक सब्सक्राइब risk है और y पर expected return यहाँ पर है zero risk और zero risk पर जैसे एक example के तॉप मैंने आपको post office का बताया कि government के पैसे होते है हमाँ पर तो हमने zero risk लेकर हमें फिर भी return मिल रहा है 4% ठीक है that is fixed यह fixed है ठीक है आप जितना मर्जी करो यहाँ पर return आपका fixed रहेगा अगर आपने for example इतनी investment करी तो यहाँ पर आपका risk जो है इधर आ गया इतना risk हो गया और आपका जो return है वो पहले से बढ़ गया अब आपका जो return है वो इतने portion से बढ़ा है इसे बोलते है risk premium अगर मैंने यहाँ तक investment करी for example इतना risk ले लिया risk two तो ऐसे case में मुझे जो return मिलेगा वो यह वाला मिलेगा और इसमें जो यह extra मिल रहा है मुझे that is what risk premium तो जो यह वाला triangle है पूरा का पूरा यह है मेरे पास risk premium याने मैं जितना जादा risk लोंगी उसका मुझे extra benefit मिलेगा that is what risk premium ठीक है तो एक manager की कोशिश होनी चाहिए कि इसमें क्या होना चाहिए balance होना चाहिए risk free return यान ऐसी जगा भी invest करो जहां पे risk कम हो इसलिए equity से ज़रूर पैसा लिया जाता है तो कि वो risk free है कहीं न कहीं और अगर हम debenture से पैसा लेंगे तो कहीं न कहीं हमारा risk या leverage जो है वो बढ़ता जाता है कहीं न कहीं अब अगर हम overview लें जो भी हमने पढ़ा है finally financial management को overview क्या है तो financial manager को इसलिए लाया जाता है ताकि वो shareholder के wealth को maximize करे उसके लिए वो financing decision लेता है जिसमें उसके पास 3 decision है या चार वैसे लिख दिए है investment decision को दो category में divide करा है तो investment decision में वो कह रहा है capital budgeting decision और liquidity decision का मतब होता है working capital decision इसके अलावा financing decision में होता है पैसा कहां से लिया जाए और dividend decision में होता है जो पैसा आया profit आया उसे कितना बाटा जाए और कितना retain करा जाए इन चारो decision को लेते वक्त उसको इस बात का ध्यान रखना है कि risk और return में balance होना चाहिए बहुत ज़ादा risk नहीं रखना organization को और maximum return भी earn करके देना तो यही है risk return trade-off कि कैसे ज़ादा return कमा कर दे सके organization को और risk भी organization का कम करे इसके लब एक छोटा सा concept है agency problem agency problem में यह है कि जो manager है और shareholder है यह agent और principal होते है जो को असली owner जो है वो company के कौन है भाई shareholders है अब shareholders सारे के सारे company को चला नहीं सकते तो वो अपने ही भिहाब पर कुछ लोगों को board of directors या managers के तोर पे appoint कर लेते हैं organization यह जो board of directors है यह owner के agent shareholders के agent है इसे ही बोला गया principal agent relationship तो principal मतलब है यहाँ पर owners याँ शेरोल्डर और agent है यहाँ पर board of director या manager तो theoretical perspective से तो यह है कि manager को shareholder का benefit करने के लिए लाया जाता है लेकिन general तो और पर manager पता है क्या करने लग जाते है अपना benefit करने लग जाते है कैसे उनको high salary मिले कैसे उनको perk मिले तो इनका जो contradiction है कि manager को लाया तो इसलिए जाता है कि भाई shareholder का benefit करो लेकिन करने वो अपने लगा benefit जाते है इस वज़े से इन में थोड़ा सा dispute रहता है इसे बोलते है agency problem तो manager versus shareholder बोल तो manager generally avoid करेगा ऐसी decision लेने में जिसमें उसको risk जादा हो यह जादा investment करना पड़े कि उसे लगेगा या नुकसान हो जाएगा अगर वो high risk नहीं लेता तो shareholder का पैसा maximize नहीं होगा तो कही ना कही इन दोनों में कोई ना कोई problem चलती रहती है तो यहाँ पर यही लिखा है कि manager avoid करता है कि यार मैं high investment ना करूँ decisions ऐसे ना लूँ जिससे risk जादा लेना पड़े अना कल कोई मेरे problem मेरे सर मत्ये ना लग जाएं तो वो कोशश करता है कि मैं बचू अगर वो बचेगा risk लेने से तो shareholder wealth maximization का जो motive है जिसके लिए उसको लाया है shareholder में वो पूरा नहीं होगा तो यह जो conflict है ना दोनों के दिमाख में उसे ही हाँ पर बोला जाता है agency problem और इस agency problem की वज़े से organization में agency cost खर्च होगी अब यह cost क्या है अब ओविसली बात है managers के उपर check रखने के लिए कि वो सही से काम कर रहे हैं नहीं कर रहे हैं ठीक है इसके लिए shareholders जो है उनके उपर supervision रखते हैं monitoring रखते हैं monitoring का जो खर्चा है उससे agency cost डराइव होती है अब क्योंकि manager ढंग से visa नहीं ले पा रहा तो shareholder का पैसा भी maximize नहीं हो रहा वो भी opportunity cost हो गई और दूसरा भाई उनको monitor करने के लिए कि वो organization के लिए ढंग से काम करें उनके ओपर भी management रखनी पड़ रही है इसे कहते हैं agency cost जो agency problem की वज़े से कहीं ना कहीं खर्च होती है आपके पास तो अगर हम बात करें कि किसी भी organization का जो main motive है financial manager को लाने का वो यह यह है कि shareholder की wealth को maximize करो बढ़ कभी-कभी वो अपने purpose के लिए चले जाते है तो financial goal क्या है या firm का mission क्या होता है shareholder wealth को maximize करना जिसके लिए different different decisions जो है organization में लिये जाते हैं ताकि organization का जो best motive है वो पूरा हो सके अब यहाँ पर एक question आता है हमारे पास कि reasons क्या है कि जो finance decision होता है वो generally top management के हाथ में दिया जाता है क्योंकि भाई देखो यह decision अगर गलत हो गए न तो organization insolvent हो सकती है तो organization की solvency या insolvency यह इस बात पर depend करती है कि decision कितने effectively नहीं है और बात क्रूशियल करती है survival company चलेगी या बंद हो जाएगी बहुत जादा जरूरी है क्योंकि इन में जरा सीथी लापरवाही जो है organization को काफी कुछ सफर करा सकती है अब हम बात करें कि function organization of finance function क्या है दो चार्ट हमारे सामने बने हुए अलग-अलग organization में अलग-अलग तरीके से होता है इसमें अगर माल लीजे एक product वाली company है और यहाँ पर एक से ज़्यादा product वाली company है तो generally क्या होता है board of director होते है उसके रीचे managing director होता है managing director के रीचे production manager होगा personnel manager होगा HR manager होगा finance manager होगा marketing manager होगा जो यह financial director होता है यह financial manager होता है इसके under दो लोग होती है जिसके बारे में हमने पढ़ना है एक होता है treasurer और एक होता है controller जो treasurer होता है उसका काम होता है fund को raise करना और manage करना कि कहां लगाना है और जो controller है वो इस बात को assure करता है कि वाक्वे में fund सही जगा लगाए गए अगर कुछ भी गलत है तो उसे वही पे check on करता है तो treasurer का काम है raise करना fund को और controller का काम है ये shore करना कि जो fund है वो बिल्कुल सही जगा लगाए जाए तो अगर हम बात करें कि financial executive की duty क्या होती है तो financial officer को अलग-अलग organization में अलग-अलग नाम से बुलाया जाता है financial officer को कभी-कभी vice president बोल देते है finance का कोई director of finance बोल देता है कोई financial controller बोल देता है तो सबका अपना-अपना तरीका है उसको बुलाने का बाकि हमने treasurer का रोल क्या होता है controller का रोल क्या होता है बोल देता दिया